हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में जो है हम आपको khanij tatha ayask के बारे में बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले khanij को समझ लेते हैं। तो हेडिंग है khanij, वह तत्व या यौगिक जो पृथ्वी की भूपर्पटी में प्रकृति रूप से पाए जाते हैं khanij कहलाते हैं, जैसे लोहा, कैल्शियम कार्बोनेट आदि। तो वह तत्व या यौगिक, तो यहाँ पे आप उदाहरण में देख रहे हैं, यहाँ पे जो तत्व है लोहा है और यौगिक क्या है यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट, ये तत्व है और ये यौगिक है। तो इसमें वह तत्व या यौगिक जो पृथ्वी की भूपर्पटी में यानी कि पृथ्वी के अंदर प्रकृति रूप से पाए जाते हैं khanij कहलाते हैं। तो इस तरीके से khanij को समझ लेंगे। अब ayask को समझते हैं। ayask जिन खनिजों से धातुओं को आसानी से एवं कम खर्चे में प्राप्त किया जा सके वह ayask कहलाते हैं, जैसे बॉक्साइट, हेमेटाइट आदि। यानी कि जिन खनिजों से धातुओं को मतलब आसानी से कम खर्चे में प्राप्त कर सके वह ayask कहलाते हैं। इस तरीके से khanij tatha ayask ki paribhasha को अच्छे से समझ लेंगे और याद कर लेंगे। तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन की घंटी ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। जय हिंद।